भारत जब जब आर्थिक क्षेत्र में या सैन्य क्षेत्र में मजबूत होने के लिए प्रयास करता है, कई बार दूसरे देशों के साथ मिलकर के अपने यहाँ आर्थिक क्षेत्र और सैन्य क्षेत्र को मजबूत करने का प्रयास करता है, तो ऐसे में चीन कुछ ना कुछ करके विरोध करने का प्रयास करता है। फिर उसे पुराने समझौते याद आने लगते हैं, कभी पुरानी नीतियां याद आने लगती है, कभी अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कुछ नियम होते हैं, उन नियमों को याद करने लगता है, याद कराने लगता है। भारत ने सैन्य क्षेत्र में प्रयास किया नहीं कि चीन ने विरोध किया, भारत ने अपने आर्थिक क्षेत्र को मजबूत करने के लिए कुछ किया नहीं कि चीन ने विरोध किया। हर बार यही होता है कि चीन इसका विरोध ही करता है। अब हाल ही के मुद्दे को देख लो कि यहाँ पर भारत और अमेरिका ये दोनों मिलकर के सैन्य अभ्यास करने वाले हैं और सैन्य अभ्यास में कहीं ना कहीं हमारी सेना को मजबूती मिलेगी और ये अभ्यास अक्टूबर में होने वाला है। अब इसके बारे में विचार किया जा रहा है कि आखिर सैन्य अभ्यास कैसे होगा, कैसे किया जाएगा, कहाँ पर किया जाएगा, एग्जैक्ट सारी चीजें निश्चित ही की जा रही हैं। तब तक में चीन इसका विरोध करने लगा। वैसे ये अभ्यास होना है उत्तराखंड के औली एक क्षेत्र है और वहीं पर पास में 100 किलोमीटर दूर एलएसी है, लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल। अब यहाँ पर सैन्य अभ्यास होना है, इसके बारे में विचार ही किया गया, तभी चीन ने इसका विरोध कर दिया कि नहीं, यहाँ पर सैन्य अभ्यास ना हो ज्यादा अच्छा है। क्यों ना हो इसके बारे में भी कहा उसने। चीन ने कहा कि भारत और चीन इन दोनों ही देशों के बीच कुछ मुद्दों पर सहमति हुई थी और वह सहमति इस बात पर हुई थी कि एलएसी के आसपास कोई सैन्य अभ्यास आयोजित नहीं किया जाएगा। इसके अलावा ये भी कहा कि उन्नीस सौ तिरानवे और उन्नीस सौ छियानवे में कुछ समझौते हुए थे। उस समझौते के बारे में जानते हैं सबसे पहले। उन्नीस सौ तिरानवे में यह हुआ था कि भारत और चीन इन दोनों के सीमा के आसपास जो एलएसी है उस एलएसी में शांति और स्थिरता बनाए रखने पर समझौता किया गया कि हाँ शांति रहेगी और ये शांति और यहाँ पर ये जो एलएसी है यहाँ के आसपास सभी चीजें स्थिर ही रहेंगी, उसमें कुछ गड़बड़ नहीं होगा एक दूसरे के वजह से। इसके अलावा उन्नीस सौ छियानवे में भारत चीन सीमा क्षेत्र में जो एलएसी का क्षेत्र है वहां पर सैन्य क्षेत्र में विश्वास निर्माण उपायों पर समझौता देना। ये उन्नीस सौ तिरानवे और उन्नीस सौ छियानवे इन दोनों में समझौते हुए थे। अब यहाँ पर एलएसी और एलओसी इनमें कंफ्यूज मत होना, ये दोनों ही अलग-अलग हैं, इसके बारे में हम आगे बात करेंगे। अभी पहले हम टॉपिक पर बात करते हैं। अब उन्नीस सौ तिरानवे और उन्नीस सौ छियानवे इन दोनों में जो समझौता हुआ था उस समझौते में ये भी कहा गया था कि एलएसी के आसपास के जो क्षेत्र हैं वहां पर सेना को न्यूनतम स्तर तक रखेंगे। अब न्यूनतम स्तर में कितनी संख्या में ये बिल्कुल भी कुछ डिफाइन नहीं है, बस ये कहा गया कि न्यूनतम स्तर तक रहेगा। अगर हम अपने शब्दों में समझें तो ये यहाँ पर इसी तरीके से कुछ समझौता हुआ है कि भारत और चीन दोनों ने ये कहा कि जो एलएसी के आसपास का क्षेत्र है यहाँ पर ना तुम्हारी सेना बहुत ज्यादा मात्रा में रहेगी और ना हमारी सेना बहुत ज्यादा मात्रा में रहेगी, मतलब थोड़ी बहुत ठीक है, आप अपने बॉर्डर और एलएसी के देखरेख के लिए रखो, हम भी रखेंगे, लेकिन ऐसा नहीं है कि वहां पर ऐसा महसूस हो मानो युद्ध ही करना हो, तो मतलब इस तरीके से इतनी ज्यादा मात्रा में सेना नहीं रहेगी। अब इसके बाद उन्नीस सौ तिरानवे, उन्नीस सौ छियानवे के बाद 2005 में भी समझौता हुआ था और ये तीनों ही समझौता में ये कहा गया कि आग्नेयास्त्रों के उपयोग को सख्ती से नियंत्रित किया जाएगा। अब एलएसी के आसपास ये भी कहा गया कि यहाँ पर सेना है वो ठीक है, कुछ मात्रा में थोड़ी बहुत शस्त्र भी होंगे, क्योंकि भाई अपने बॉर्डर की रक्षा करनी है। देखना है कि कहीं ऐसा ना हो कि चीन उधर से अटैक कर दे, पाकिस्तान अटैक कर दे या फिर कोई दूसरा देश आ जाए, ऐसा कोई भी अटैक वटैक ना करे। इस वजह से जाहिर सी बात है कि हम एलएसी के आसपास, अपने बॉर्डर के आसपास शस्त्र भी रखेंगे। अब यहाँ पर इन तीनों समझौते में ये हो गया कि कुछ अस्त्र जो आग्नेय शस्त्र हैं उनको नहीं रखा जाएगा और जो भी रखा गया है वो नियंत्रित तौर पे ही होना चाहिए, ऐसा नहीं बहुत ज्यादा मात्रा में युद्ध स्तर पर नहीं होना चाहिए। ये समझौता किया गया। एलएसी का फुल फॉर्म है लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल, जिसको हिंदी में वास्तविक नियंत्रण रेखा कहा जाता है। यहाँ पर एलएसी एक ऐसी रेखा है, या यूं कह सकते हो कि एक सीमा को निर्धारित करने टाइप का है, लेकिन ये निर्धारित नहीं है, इसे माना गया है केवल। जो भारत नियंत्रित क्षेत्र और चीन नियंत्रित क्षेत्र, इन दोनों को एक दूसरे से अलग करती है। मतलब कि जहां तक भारत का नियंत्रण है और जहां तक चीन का नियंत्रण है, इन दोनों के बीच एलएसी है, लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल। यहाँ पर भारत और चीन इन दोनों का मानना अलग-अलग है कि एलएसी की जो लंबाई है, भारत का मानना कुछ और है और चीन का मानना कुछ और है। खैर, हम हिंदुस्तानी हैं, अपने भारत की बात मानेंगे। भारत का कहना है कि एलएसी की जो लंबाई है वह है 3488 किलोमीटर और चीन का मानना है 2000 किलोमीटर लगभग। अब इसे समझते हैं हम कुछ मैप में। एलएसी का जो विभाजन है वो तीन पार्ट में हुआ है। एक है पूर्वी क्षेत्र, दूसरा है मध्य क्षेत्र और तीसरा है पश्चिमी क्षेत्र। पूर्वी क्षेत्र की बात करें तो अरुणाचल प्रदेश से सिक्किम है, उसके बाद उत्तराखंड से हिमाचल प्रदेश मध्य क्षेत्र में और पश्चिमी क्षेत्र में लद्दाख। अगर इसे हम मैप में देखें तो मैप में कुछ इस तरीके से है। मैप का जो यह क्षेत्र है लद्दाख का, हिमाचल प्रदेश का, इसके बाद उत्तराखंड, ये सब मिलाकर के ये क्षेत्र है जो एलएसी का है। इसके अलावा फिर सिक्किम है, इसके अलावा अरुणाचल प्रदेश का ये एरिया, यहाँ पर एलएसी है, लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल। तो यहाँ पर मैप में से आपको ये याद होना चाहिए कि आखिर एलएसी की जो सीमा है वो कहाँ पर है और मैप में किस तरीके से दिखता है। तो भारत का मैप ये है जहाँ पर एलएसी कुछ इस तरीके से है। इसके साथ ही हम बात कर रहे थे एलओसी के बारे में, तो एलओसी जो कि भारत और पाकिस्तान के बीच है और एलएसी चीन और भारत के बीच है, तो इन दोनों में कोई कंफ्यूजन ना हो, इसलिए एक बार अपने हिसाब से जरूर याद रखें, चेक करें।